राम राम भाई लोगों, मैं थारा भाई जीतू। और भाई लोगों आज की वीडियो में, आज की वीडियो में, जी हाँ मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो में हम उस टॉपिक पे बात करने वाले हैं जिसके बारे में बहुत से भाई लोग कमेंट कर करके बोल रहे थे कि भाई इसके बारे में बता दो बता दो, लेकिन मैं वीडियो नहीं बना रहा था, लेकिन आज उस वीडियो का नंबर आ गया। तो चलो भाई लोगों बैठ के बात करते हैं। तो भाई लोगों जिस टॉपिक पे आज हम बात करने वाले हैं वो टॉपिक है best computer, best laptop for music production and editing. देखो भाई लोगों, लैपटॉपों के नाम मैं सबके बताऊंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, लेकिन उससे पहले मेरा जो ज्ञान है वो सुन लो, क्योंकि सबसे पहले पता है तुम्हारा भाई ज्ञान देता है, ज्ञान इसलिए ताकि लोगों को समझ में आ जाए कि भाई लैपटॉप कौन सा चाहिए, क्या जरूरत है कौन सा लैपटॉप लेने की और क्या उससे होने वाला है, वो सारी चीज समझ जाओगे। उसके बाद में कोई भी लैपटॉप लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरी तरफ से जो जो लैपटॉप मुझे पसंद आया उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए, बाकी जो खोलोगे उनको तो और भी कई लैपटॉप दिखेंगे। तो मैं जो बताने वाला हूँ, जो जो रिक्वायरमेंट बताने वाला हूं उसके हिसाब से अपने मन का भी कोई लेना चाहो तो वो ले सकते हो। देखो भाई लोगों, सबसे पहली बात ये देखते हैं, music production हो चाहे वीडियो Editing हो, देखो दो चीज मेन जरूरत पड़ेगी तुमको। एक तो music production के लिए जरूरत पड़ेगी लैपटॉप की, दूसरा वीडियो Editing के लिए। अब बोलोगे भाई वीडियो Editing क्यों, हम तो music production करेंगे। नहीं नहीं नहीं, वीडियो Editing नहीं। अरे क्या नीचे मेरी बात तो सुन लो एक बार। भाई तुम चैनल बनाओगे, अपना यूट्यूब चैनल बनाओगे, उस पर गाने वाने डालोगे, ठीक है, तो चलो म्यूजिक वीडियो भी नहीं बनाते हो तो अपना जो म्यूजिक बनाया उसके लिए थंबनेल बनाने के लिए, ठीक है, उसके लिए जो बीट वाला वीडियो होता है जो ऐसे ऐसे करता है जब बूम बूम बूफर बजता है तब, तो वो सारी चीजें बनाने के लिए तुमको थोड़ा बहुत तो वीडियो Editing कैपेसिटी चाहिए ना अपने लैपटॉप में। तो पहले से आगे की सोच के चलो। और तुम मान लो म्यूजिक वीडियो भी खुद की बनाते हो, खुद के फोन वोन से शूट करके, तो वो भी एडिट कर सकोगे। तो एक ऐसा लैपटॉप होना चाहिए जो music production के साथ में अपना जो वीडियो Editing भी कर सके। अब देखो दोनों काम एक जैसे भी हैं, थोड़े थोड़े अलग अलग भी, मतलब music production की बात करेंगे या फिर वीडियो Editing की बात करेंगे तो फर्क क्या है इन दोनों में। Music production में लोड ज़्यादा पड़ता है सीपीयू पे, ठीक है, और जो वीडियो Editing होती है उस पर लोड सीपीयू पे भी पड़ता है और उसके साथ जीपीयू भी हो तो बहुत अच्छी बात हो जाती है, समझ रहे हो, सोने पे सुहागा हो जाता है। तो अगर music production अपन करेंगे, FL Studio चलाएंगे या फिर एबल्टन चलाएंगे या और कोई सॉफ्टवेयर चलाएंगे, तो उसमें सीपीयू बढ़िया होना चाहिए लैपटॉप का, ठीक है, और थोड़ा रैम ठीक होनी चाहिए। और अगर वीडियो Editing करें तो वहाँ पे जीपीयू होना चाहिए। अब हम ऐसा एक लैपटॉप चाहते हैं हमारे लिए जिसमें हम बढ़िया म्यूजिक भी बना पाए और बढ़िया वीडियो भी एडिट कर पाए, दोनों काम हो जाएंगे, हमारी जिंदगी एकदम हो गई मस्त, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने लैपटॉप सेलेक्ट किया। अब कौन से मैंने लैपटॉप सेलेक्ट किया, देखो मैंने जो अपनी जो मेरी रिसर्च है पर्सनल, कोई की हो सकता है रिसर्च मेरे से अलग जाए, लेकिन कर लेना खुद की, क्योंकि मेरी रिसर्च ये कहती है कि जो इंटेल के प्रोसेसर आते थे आई सीरीज के, I three, I five, I seven, उनसे अच्छे music production के लिए मेरे भाइयों रेजन जो आते हैं, एएमडी के रेजन सीरीज के प्रोसेसर आते हैं, वो music production के लिए और बाकी काम के लिए भी उनसे ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं कम प्राइस में। तो मैंने जो लैपटॉप लिए हैं आज पांच लैपटॉप में बताऊंगा, उनमें से मैंने चार लैपटॉप तो लिए हैं सिर्फ और सिर्फ रेजन के। एक लैपटॉप मैंने, क्योंकि इंटेल का एक भी नहीं आया था तो मैंने एक लैपटॉप इंटेल का लिया है, लेकिन मेरे ख्याल से music production के लिए रेजन फाइव का जो प्रोसेसर मैं बताने वाला हूं उससे जुड़ा हुआ ही लैपटॉप को ही लेना। जो मैं बता रहा हूं वो लेना चाहो तो वो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, खोलोगे तो अमेजन पे पहुंच जाओगे उस डायरेक्ट उस लैपटॉप के पेज पे, लेकिन वो अच्छा नहीं लगे तो उसी तरीके का दूसरा देखना, मैं जो बताने वाला हूँ चीजें।
फर्स्ट चीज़ ये हो गई कि मिनिमम आई फाइव तो अपने को लेना प्रोसेसर अगर इंटेल का ले रहे हो, लेकिन मैं राय दूंगा कि रेजन फाइव लो एएमडी का, तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कौन सा मॉडल वो बताऊंगा अभी मैं। दूसरी चीज़, मिनिमम आठ जीबी की रैम होनी चाहिए। देखो कई लोग ऐसे होंगे भाई बहुत ऐसे मतलब अरे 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 music production करो भाई, बहुत तुमको बहुत हाई फाई चाहिए रे एकदम, मतलब I seven I ten I nine वो वाला प्रोसेसर चाहिए और तुमको बत्तीस जी बी चौंसठ जी बी रैम, भाई घंटा कुछ नहीं चाहिए इतनी। हाँ, music production I three वाले से भी कर सकते हो करने को, तो I three का या फिर जो ड्यू आता था ना, ड्यू ड्यूल कोर प्रोसेसर आता था, उससे भी कर सकते हो। बस प्रॉब्लम ये होती है उनमें जो एकदम स्टार्टिंग वाले अपने होते हैं ना, वो लैपटॉप में क्यों नहीं बता रहा हूँ, जो स्टार्टिंग होती है बीस पच्चीस हज़ार से पंद्रह हज़ार से, बोलते हैं कई लोग कि यार भाई बीस हज़ार में बता दो, यार भाई पच्चीस हज़ार में बता दो। तो देखो मेरे से अगर ऐसा पूछ रहे हो ना कि पच्चीस हज़ार में बस मस्त एकदम जो है music production के लिए लैपटॉप बता दो, तो वो यही बात हो गई कि आप ऐसे पूछ रहे हो जैसे कि भाई एक मस्त जो है एसी वाली लग्जरी गाड़ी और मस्त एकदम दिखने में हो, वो हमको भैया एक लाख रुपए में कोई मिल जाए तो इसे बता दो। आती नहीं भाई, कहाँ से बता दूं, नहीं आती ना। एक लाख में जो आएगी वो तुम्हारी वो लग्जरी पे नहीं उतरेगी खरी, और जो लग्जरी पे खरी उतरेगी वो एक लाख में नहीं आएगी। तो भाई देखो कहीं ना कहीं कंप्रोमाइज थोड़ा बहुत करना पड़ेगा। तो वो लैपटॉप तो मैं सजेस्ट करूंगा नहीं। बीट उनमें भी बन सकती है, म्यूजिक उनमें बन सकता है, लेकिन सिर्फ वो जिनमें सिर्फ हम ऑडियो सैंपल काम में लें। अगर भारी प्लगइन काम में लेना चाहते हो या फिर वीएसटी सिंथ काम में ले जाते हो, सिंथेसाइजर जो बड़े बड़े आते हैं वो काम में लेना चाहते हो, मिक्सिंग मास्टरिंग में बढ़िया प्लगइन काम में लेना चाहते हो, तो भाई फिर तो वो लैपटॉप काम के नहीं है, उनको तो देखना भी मत है ना। एक बार अगर बजट नहीं है तो बजट को बढ़ाओ अपने को और जमा करते रहो पैसे। ऐसे कचरे में पैसा मत डालो अपना बीस पच्चीस हज़ार वाले में बिल्कुल मत डालना, ठीक है। ओके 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 ओके। तो भाई अब बात करते हैं कौन सा लेना चाहिए फिर। देखो मिनिमम आई फाइव होना चाहिए या फिर रेजन फाइव। मैं रेजन फाइव को रिकमेंड करता हूँ, तुम्हारे को इंटेल पे भगती है तो तुम आई फाइव भी ले सकते हो। दूसरी चीज़ मिनिमम एट जीबी रैम होनी चाहिए। कई लोग बोलते हैं और एट जीबी रैम में थोड़ी काम चल जाएगा। भाई जो भारी भारी प्रोजेक्ट होते हैं ना, बहुत बड़े बड़े, जो कि नॉर्मली नाइन्टी परसेंट लोग नहीं बनाते, उनमें एट जीबी में काम चल जाता है। लेकिन लैपटॉप जो बता रहा हूँ मैं, उनमें मिनिमम एट जीबी रैम आएगी और एक्सपेंडेबल का भी उनमें ऑप्शन आएगा, यानी कि बढ़ाना चाहो आगे, मान लो बहुत भारी भारी प्रोजेक्ट बनाने लग गए, और वो भारी भारी प्रोजेक्ट कब बनाओगे, जब तुम्हारे पास खूब पैसा आने लगा, फिर तो तुम भाई बड़े बड़े लैपटॉप ले लोगे, फिर टेंशन नहीं होगी, तो उनको बढ़ा भी सकते हो, है ना। इन जो लैपटॉप बता रहा हूँ उनमें जो सिस्टम आएगा, तो कम से कम आठ जीबी रैम, आई फाइव या रेजन फाइव प्रोसेसर। और तीसरी मेन इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण चीज कि भाई एस एस डी होनी चाहिए, सॉलिड स्टेट ड्राइव होनी चाहिए। देखो दो टाइप की आती है, एक तो हार्ड डिस्क ड्राइव आती है, एक सॉलिड स्टेट ड्राइव आती है। हार्ड डिस्क ड्राइव जो पहले जमाने में पुराने आती थी एकदम, उसमें चक्का घूमता है ऐसे, है ना, तो कुछ भी तुम बनाते हो ना, गाना बना रहे हो तो वो सेव होएगा, तो वो चक्का घूमेगा पूरा, जब तक पूरा चक्का नहीं घूमेगा तब तक वो सेव नहीं होगा। सॉलिड स्टेट ड्राइव में क्या सिस्टम आता है कि उसमें कोई चक्का वक्का नहीं आता, उसमें सीधा सेव होता है, फास्ट स्पीड आती है उसमें एकदम टकाटक। तो तुम मान लो गाने रिकॉर्ड भी कर रहे हो या फिर म्यूजिक बना रहे हो या फिर म्यूजिक को एक्सपोर्ट कर रहे हो, तो हर काम फास्ट होगा। किस वजह से? अगर लैपटॉप में एसएसडी होगी तो। तो इसलिए मैंने आज जो सारे लैपटॉप लिए उनमें सब में एसएसडी है, और कम से कम पाँच सौ बारह जीबी की एसएसडी मिलेगी, वो भी एनवीएमई एसएसडी मिलेगी, फास्ट स्पीड मस्त एकदम, तो उसमें टकाटक काम हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया। और मिनिमम एक और मैंने रखी है कि पंद्रह इंच के आसपास की स्क्रीन हो, ताकि बैठ के आराम से सब कुछ दिख सके, है ना, FL Studio में। हमको फुल एचडी से ऊपर की स्क्रीन की कोई जरूरत नहीं है, ज़्यादा रिफ्रेश रेट की भी कोई जरूरत नहीं है।
ऑडियो प्रोडक्शन में, है ना। और वीडियो प्रोडक्शन में भी इतनी नहीं है, कलर एक्यूरेट मॉनिटर मॉनिटर वो तो फिर अलग आते हैं, वो वीडियो एडिटिंग के लिए होंगे, अपन Music Production पे फोकस रखेंगे और उसके साथ में सॉन्ग बनाने के लिए वीडियो एडिटिंग। तो चलो भाई लोग चलते हैं अपने कंप्यूटर में, मैं दिखाता हूँ। अमेजन पे सेल चल रही है तो वहाँ से मैंने पकड़े ही है, तो मैं सबको दिखाता हूँ तुमको अमेजन के पेज पे, और लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो कहीं पर जाना नहीं पड़ेगा, क्लिक किए वहाँ पे पहुंच गए। वो लैपटॉप अच्छा लगे वो ले लेना, वो अच्छा नहीं लगे तो मैंने जो बताई है चीज़ें इनके भीतर भीतर ही लोगे भाई दूसरा लैपटॉप भी। क्यों? क्योंकि इतनी चीज़ बहुत जरूरी है। प्रोसेसर पे लोड पड़ेगा तो प्रोसेसर अच्छा होगा तो तुम्हारा काम एकदम मस्त चलेगा। तुम थोड़ा सस्ता ले लोगे और उनमें मान लो ये चीज़ नहीं है, एसएसडी नहीं है कोई लैपटॉप में, तो बहुत भाई वो धीरे चलने वाला, तुम्हारी जिंदगी झंड हो जाएगी, वो पैसे खराब कर दोगे तुम अपने। तो पैसे खराब मत करना, कम से कम इतने स्पेसिफिकेशन वाला तो लेना। मैं जो बता रहा हूँ वो तो ले, बहुत अच्छी बात, नहीं ले दूसरा ले लो, पर स्पेसिफिकेशन ये होनी चाहिए। मैं तो ये चाहता हूँ कि तुम्हारा पैसे कहीं से भी खराब होगा, है ना। चलो भाई चलते हैं अपने कंप्यूटर में और मैं दिखाता हूँ अमेजोन पे जो मैंने चूज किए हैं, और फिर तुम क्लिक करके लिंक देख सकते हो उनको, और मंगाना चाहो तो मंगा सकते हो, ठीक है। चलो चलते हैं। तो भाई लोगों ये आ गया अपन अमेजोन में, और सबसे फर्स्ट जो लैपटॉप बताऊंगा मैं वो बताने वाला हूँ कौन सा, ये है देखो अपना एचपी का AMD Ryzen 5 56H, 5600H। मैं ये प्रोसेसर का मॉडल बता रहा हूँ ना, इससे कम मॉडल का प्रोसेसर बिल्कुल मत लेना, क्योंकि ये लेटेस्ट प्रोसेसर है और मस्त काम करता है एकदम। तो ये देखो 5600H वाला प्रोसेसर है, इसमें 16 इंच की अपने को स्क्रीन मिलेगी। स्क्रीन का क्या भाई, क्या मतलब हर चीज मैं समझा दूंगा, देखो लैपटॉप तुम खुद भी देख सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे तुमको लॉजिक बता रहा हूँ हर चीज का क्यों जरूरत है। तो स्क्रीन थोड़ी बड़ी होगी ना तो FL Studio में बहुत सारी चीजें छोटी छोटी आती है तो वो दिखती नहीं है भाई, तो बड़ी स्क्रीन में आराम से दिखेगी, आराम से तुम्हारा वर्क फ्लो हो पाएगा, ठीक है। और वीडियो एडिट करोगे उसमें मस्त होगा। फुल एच डी यानी नाइनटी ट्वेंटी टेन एटी पी का रेजोल्यूशन है, मस्त रेजोल्यूशन, कोई दिक्कत नहीं है इसका। और आठ जीबी की रैम मिलेगी इसमें, तो आठ जीबी तो मैंने बताया मिनिमम रैम होनी चाहिए, ठीक है। और पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी है भाई, मेरे S S D fast S S D है, और पाँच सौ बारह जीबी मोर देन इनफ है भाई। और उसके बाद भर जाए तो एक हार्ड डिस्क अलग से रखो जिसमें बैकअप रखने के लिए तुमको रखनी भी पड़ेगी, वैसे भी है ना, सब रखते हैं अपन भी रखेंगे। चार जीबी का इसमें रेडियन ग्राफिक्स कार्ड है, मैंने बताया ना वीडियो एडिट करोगे जब अपने गाने वाने बनाओगे तो उसमें भी काम आएगा, ग्राफिक्स कार्ड बहुत काम आता है। तो ग्राफिक्स कार्ड है, गेम भी खेल सकते हो, टाइम पास कभी Music Production में आइडिया नहीं आ रही तो गेम खेलो, गेम खेलने से भी कई बार आइडिया आ जाता है <laughs> तो उस तरीके से काम हो जाएगा। तो चार जीबी का ग्राफिक्स कार्ड है भाई लोगों, और फिकर फ्री इसमें स्क्रीन है। और देखो इसका वेट कितना है, इतना आगे दो पॉइंट अड़तालीस किलो। सबसे बढ़िया काम है लैपटॉप का ये कि भाई कहीं पे भी लेके जा सकते हो उसको, है ना। भारी लैपटॉप भी आते हैं देखो, अगर बहुत महंगे वाले में जाना चाहो ना तो फिर तो एप्पल के जो नए एम वन वाले हैं वो कोई से भी ले लो, उनका भी मैं लिंक दे दूंगा, एक का दे दूंगा तो एप्पल एम वन खुल जाएगा कहीं से भी, ना, वो लास्ट लास्ट में दूंगा क्योंकि मैं समझता हूँ कि हर कोई नहीं ले सकता उसको। लेकिन अगर तुमको सस्ते लेने तो सस्ते में भी भाई ये बहुत बढ़िया लैपटॉप है। पहले अगर आज से पाँच दस साल पहले जाओगे तो बहुत महंगे मिलते थे ये वाले जो आज आपको बावन तिरपन हजार में मिल रहे थे। कितने रुपए का ये ये अपना चौवन हजार नौ सौ नब्बे रुपए का, चौवन हजार नौ सौ नब्बे रुपए में बहुत बढ़िया माल है। और ये फ्यूचर प्रूफ भी करता है क्योंकि ये आठ जीबी को बढ़ा भी सकते हो, जो आठ जीबी रैम है ना इसको बाद में बढ़ा भी सकते हो। जब बहुत भारी बड़े बड़े प्रोजेक्ट बनाने लग जाओ ना तब रैम की जरूरत पड़ती है। प्रोसेसर इसका एकदम मस्त है, तो आराम से ये लैपटॉप फर्स्ट हमारा फर्स्ट सीरीज पे आता है, तो इसका मिलेगा लिंक डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट नंबर पे, नाम भी मैं इसका लिख दूंगा ताकि आइडेंटिफाई हो जाए कौन सा ये HP Victus AMD Ryzen 5। और उसके बाद देखते हैं दूसरा लैपटॉप भाई लोगों, दूसरा जो है वो है लेनोवो का। इसमें भी देखो वो ये Ryzen 5 और 5600H, मैंने यही प्रोसेसर मॉडल लिया है क्योंकि ये लेटेस्ट है, इससे कम वाला मत लेना, इससे कम 4600 आता है शायद, पर वो नहीं लेना है, ठीक है। ये 15 इंच का, ये वाला कितने इंच का था, ये वाला था अपना 16 इंच का, वो 15 इंच का, एक इंच कम है लेकिन एक इंच में काम चलता है। 15 इंच के आसपास के लैपटॉप मोर देन इनफ, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ठीक है। Full H D I P S gaming laptop है, आठ जीबी की इसमें भी रैम है, पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी है, चार जीबी का वही एनवीडिया का जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी का जो कार्ड है, इसमें कौन सा था, इसमें कौन सा था, इसमें था आर एक्स पचपन सौ। लेकिन ग्राफिक्स कार्ड की हमको इतनी जरूरत नहीं है, चार जीबी का एनवीडिया का कोई सा भी ग्राफिक्स कार्ड हो मस्त है, हमारी वीडियो एडिटिंग और सॉन्ग एडिटिंग के लिए एकदम मस्त काम करेगा। उसके बाद वन ट्वेंटी हर्ट्ज की इसमें डिस्प्ले, भाई डिस्प्ले का थोड़ा सा जो है ना रिफ्रेश रेट मस्त है तो तुमको गेम खेलने में मजा आएगा, लेकिन हम music production के लिए देखने तो वो देख लेना, अगर गेम भी खेलोगे साथ तो ये वाला ठीक रहेगा थोड़ा। और उसके बाद बैकलिट सब में एक कीबोर्ड आएगा, कीबोर्ड में लाइट आएगी तो रात को अंधेरे में बैठ के काम करो तो उसमें भी दिक्कत नहीं होगी, पता रहेगा कौन सा बटन दबाने से क्या होने वाला है, ठीक है। और उसके अलावा इसकी रेट देखें भाई लोगों तो इसकी रेट है अपनी तिरपन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, तिरपन हज़ार नौ सौ नब्बे। वो कितने का था? वो था अपना चौवन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का, ये तिरपन हज़ार नौ सौ नब्बे मिल जाएगा। तो ये दूसरे नंबर का हो गया। तीसरे नंबर का देखेंगे तो उसमें भी वही सेम स्पेसिफिकेशन मिलेंगे, ये HP Pavilion का है, ठीक है, गेमिंग लैपटॉप, वही A M D Ryzen five fifty six hundred H, क्योंकि ये प्रोसेसर मस्त है, मैं इस प्रोसेसर को मानता हूँ, बहुत जबरदस्त प्रोसेसर है ये। उसके बाद में पंद्रह पॉइंट छह इंच की इसमें स्क्रीन मिल रही है भाई लोगों, तो स्क्रीन तो देखो सब में सेम, मैं बोला पंद्रह इंच के आसपास अपन रखेंगे क्योंकि ये अपनी मिनिमम रिक्वायरमेंट है, ये तो फुलफिल होनी चाहिए। विंडोज़ ग्यारह इसमें मिल जाएगी, एनवीडिया का देखो चार जीबी का ग्राफिक्स कार्ड मिल रहा है इसमें, और बैकलिट कीबोर्ड है, और ये मिलता है छप्पन हज़ार का। मेरे ख्याल से थोड़ा सा महंगा है क्योंकि इसी स्पेसिफिकेशन में हमको इधर ये दो सस्ते मिल रहे हैं, तो दो की तरफ देखना ये, क्योंकि एक एच पी का ये बहुत पवेलियन सीरीज बहुत फेमस है, तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पे रखा है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं HP Victus. Victus वाला देखो ये चौवन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का है, वही सेम चीज़ इसमें छप्पन सौ एच का ग्राफिक्स कार्ड, मतलब ये प्रोसेसर है। प्रोसेसर हमारे लिए सबसे जरूरी है, music production में प्रोसेसर बहुत जरूरी है। ग्राफिक्स कार्ड इतना जरूरी नहीं है, ग्राफिक्स कार्ड वीडियो एडिटिंग काम आता है, लेकिन अपन music production कर रहे हैं उसमें प्रोसेसर भाई बहुत जरूरी है, बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। आठ जीबी की रैम हमारी मिनिमम रिक्वायरमेंट फुलफिल हो गई, पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी मिल गई तो वो भी काम अपना हो गया। उसके बाद चार जीबी का रेडियन ग्राफिक्स कार्ड मिल गया, फ्लिकर फ्री डिस्प्ले है, विंडोज़ टेन मिलता है इसमें जो कि इलेवन में अपग्रेड हो जाएगा, है ना। उसके बाद में सिक्सटीन जो है इसका है चौवन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये दाम, ये कौन सा है HP Victus का, ठीक है। तो जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है उससे कम में मैंने कुछ भी नहीं लिया। अभी मैंने बोला एक इंटेल का भी मैं रखूंगा क्योंकि कई लोग होते हैं जो इंटेल के बहुत फैन होते हैं, चलो इंटेल की बात करते हैं। यह है Lenovo IdeaPad Gaming three Intel i five ten generation है। देखो आई फाइव का टेंथ इलेवन जनरेशन भी आ गया और साथ ट्वेल्थ जनरेशन भी आ गया, मैं कंफर्म न्यू ट्वेल्थ के लिए, लेकिन इलेवन जनरेशन आ चुका है, तो इसमें टेन जनरेशन ही मिलेगा सिर्फ, है ना। उसके अलावा इसमें फुल एच डी वही आठ जी बी, पाँच सौ बारह G B, four G B Nvidia, ये तो सारे सेम है, एक सौ बीस हर्ट्ज़ की डिस्प्ले है, और उसके अलावा दाम इसके पचपन हज़ार रुपये। लेकिन मैं जो है रिकमेंड करूंगा कि रेजन फाइव का लेना, लेकिन कई लोगों को भक्तिभाव होता है कि इंटेल के लिए नहीं यार, इंटेल लेंगे इंटेल लेंगे, तो वो इंटेल ले सकते हो, लेकिन मेरी तरफ से तो भाई रेजन अच्छा रहेगा, ठीक है। तो भाई लोग ये तो होते हैं पांच लैपटॉप, इनके लिंक दिए हुए डिस्क्रिप्शन में। अब जैसे तुम कोई भी लिंक को खोलोगे तो वो लैपटॉप तुम्हारे सामने खुल जाएगा ऐसे, है ना। तो ये लैपटॉप अच्छा लगता है तो ले लो जो मैंने बताया, नहीं लगता तो फिर नीचे जाओगे ना, जैसे उस लैपटॉप के, जैसे ऐसे देखो अमेजन पे नीचे जाओगे ना तो फिर अमेजन उसकी तरह के और बाकी लैपटॉप भी तुम्हारे को दिखाएगी, नीचे जाओगे देखो, ठीक है। तो इस तरीके से देख लेना, तो वो चीज़ें भी दिखाएंगे तो उस उस रिकमेंडेशन में। लेकिन जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो होनी चाहिए, ठीक है। मैंने जो बताई ना मिनिमम रिक्वायरमेंट वो जरूर होनी चाहिए, क्योंकि वो नहीं लोगे तो फिर पछताओगे आगे, जब तुम्हारे को हट अटकेगा, कभी कभी चलेगा कभी नहीं चलेगा, तो दिमाग खराब हो जाएगा बहुत ज़्यादा, तो वो बिल्कुल नहीं करना। और कोई बोलता है ना कि भाई बहुत हाई हाई फाई का लैपटॉप चाहिए एकदम जैसे लाख रुपए का, भाई वो भी जरूरी नहीं है। मस्त मस्त म्यूजिक बना सकते हो इतने से में ही, अगर बना सकते हो तो, और जो नहीं बना सकता वो तो भाई खरीद के कुछ भी ले आओ, वो उससे बनेगा नहीं, कुछ भी नहीं बनेगा। तो वालों को ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी लाइक शेयर कमेंट्स करके जरूर बताना। मैं हूं भाई जीतू, और जैसा मैं कहता हूँ कि बीट बनाते रहो और मजा करते रहो। चलता हूँ।